हेलो दोस्तों, welcome to TheLaymanWay, जहाँ पे हम UPSC प्रिपरेशन से रिलेटेड आपके की कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। और दोस्तों हमारा मकसद ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचा पाएँ, ताकि वो लोग जिनके पास रिसोर्सेज की कमी है वो भी आगे बढ़ें और इस देश में कुछ अच्छा करें। और आप भी हमारे साथ हमारी जर्नी में जुड़ सकते हैं इस वीडियो को लाइक करके, शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब करके। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचाइए ताकि हम मिल के कुछ डिफरेंस क्रिएट कर पाएँ। और अगर आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको फ्री मटेरियल और फ्री कोर्सेज जाके हमारी Website पे मिल जाएंगे W W W dot TheLaymanWay.com, और हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल जाएंगे जहाँ पे हम डेली MCQs और डेली मोटिवेशन लेके आते हैं ताकि आपकी मदद हम कर सकें UPSC को क्लियर करने में। तो चलिए आज का lecture स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। So guys, welcome to this new lecture. तो चलिए आज का lecture जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और इस lecture की अगर आपको PDF चाहिए हो तो आप W W W dot TheLaymanWay.com पे जाके फ्री materials में जाके इसको एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं और इंटीग्रेटेड ओम्बुड्समैन स्कीम के बारे में बात करते हैं। लास्ट lecture में हमने NABFID के बारे में बात किया था, राइट। तो इस lecture में हम बात करते हैं किसके बारे में, इंटीग्रेटेड ओम्बुड्समैन स्कीम के बारे में। अभी हम देखते हैं कि नाम क्या है, इंटीग्रेटेड ओम्बुड्समैन स्कीम। तो सबसे पहले आप इस मतलब का नाम समझो कि ये ओम्बुड्समैन क्या है, क्या नाम है, ये एक स्वीडिश वर्ड है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है ग्रीवेंस को रिड्रेस करना, है ना। आपको कोई अगर प्रॉब्लम हो रही हो तो आप किसके पास जाओगे, है ना, तो वो मैकेनिज्म को बोलते हैं हम, जो वो जिसके पास आप जाओगे, है ना, जो ये मैकेनिज्म है पूरा, उसको बोलते हैं ओम्बुड्समैन। ओम्बुड्समैन मतलब कि आप, आपका जो ग्रीवेंस है उसको रिड्रेस करना, ठीक है, आपका जो प्रॉब्लम है उसको एड्रेस करना, ठीक है। तो ये बेसिकली <clears throat> अभी RBI ने अनाउंस किया है कि हम वन नेशन वन ओम्बुड्समैन रखेंगे, ठीक है। अभी एट प्रेजेंट क्या है, हर बैंक का अलग अलग है, ठीक है, NBFCs का अलग है, है ना, और RBI का अलग है, है ना, और किसी बैंक का देखोगे आप पी, जो प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट्स हैं जैसे पेटीएम वगैरह हो गया, है ना, फ़ोनपे हो गया, इनके ओम्बुड्समैन अलग हैं। इनमें अगर आपको कोई दिक्कत हुआ, मान लो आपने पेटीएम से किसी को पैसा भेजा है ना, और वो फ्रॉड हो गया और पैसा गया नहीं, तो आप किसके पास जाओगे, तो आप पेटीएम के ओम्बुड्समैन के पास जाओगे, है ना, अपना ग्रीवेंस को रिड्रेस कराने के लिए, राइट। तो <clears throat> अभी क्या बोला है RBI ने, अभी RBI ने बोला है हम इन सबको बस एक ही रखेंगे अब, है ना, कोई ज़्यादा किचकिच नहीं होगा, हम सब हर एक चीज़ के लिए बस एक होगा, ओनली वन, ठीक है, वन रिलीजन <laughs> वन कास्ट, है ना, तो एक ही रखेंगे हम, राइट। तो हम क्या करेंगे अब, जो तीन सेपरेट ओम्बुड्समैन अभी चलते हैं, किसके किसके लिए चलते हैं, NBFCs के लिए अलग चलता है, बैंक नॉन बैंक जो प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनके लिए अलग चलता है, और बैंक के लिए अलग चलता है, राइट। तो हम इसको पूरा इंटीग्रेट करके एक ही में ले आएंगे, तो मतलब एक ही ओम्बुड्समैन होगा जहाँ पे आके NBFCs के भी ग्रीवेंस वहीं रिड्रेस होंगे, पेटीएम वगैरह फो-, फ़ोन पे, इन सब के भी एक ही जगह रिड्रेस होंगे, और बैंक्स के भी एक ही जगह रिड्रेस होंगे, राइट। तो ये एक अम्ब्रेला टाइप का वन ओम्बुड्समैन होगा, राइट, समझ आ गया। हम्म, थोड़ा बना देते हैं इसको, ओ कितनी बेकार ड्राइंग है मेरी, एनीवेज, हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। One nation one ombudsman approach की बात करते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे भाई पूरा मैकेनिज्म सिंप्लीफाई हो जाएगा, एफिशिएंट हो जाएगा और मोर रिस्पॉन्सिव हो जाएगा, राइट।
एफिशिएंट होगा ऑब्वियसली, तीन तीन की जगह अगर एक ही होगा तो ज़्यादा बेटर डील कर पाएंगे, ज़्यादा बेटर एफिशिएंसी आएगी, है ना। तो ये बैंकिंग ओम्बुड्समैन क्या होता है, it is a quasi judicial authority, है ना। जुडिशियल, क्वाजी जुडिशियल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये कोर्ट नहीं है आपका, ये कोर्ट नहीं है, आप ग्रीवेंस आपका रिड्रेस हो रहा है, है ना, ग्रीवेंस आपका रिड्रेस हो रहा है, but this is not a court, ठीक है। इसीलिए ये पार्टली जुडिशियल है क्योंकि ये ग्रीवेंस सुन के आपका उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करेगा, है ना। तो it is called a quasi judicial authority, और ये किस में आ जाएगा, अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म का ये पार्ट है, राइट। उसके बाद इसको फंड कौन करेगा, इसको फंड फुली आरबीआई करेगा, है ना। जितने भी बैंकिंग ट्रांजेक्शन हैं सबको ये कवर करेगा, सारे ग्रीवेंसेस को कवर करेगा, एक्सेप्ट, ये ध्यान रखना, एक्सेप्ट बिजनेस डिसीजन जैसे सैंक्शनिंग ऑफ क्रेडिट एक्सेट्रा। तो बिजनेस डिसीजंस को ये कवर नहीं करेगा, उसके ग्रीवेंसेस आप यहाँ पे ला नहीं ला सकते। बाकी उसके अलावा जितने भी हैं, उसके अलावा जितने भी हैं वो आप कहाँ जाओगे, उसके लिए आप आर उन सारों को ये बैंकिंग ओम्बुड्समैन एड्रेस करेगा, है ना। कौन कौन से बैंक कवर्ड है, commercial bank, schedule primary court, sorry primary cooperative banks और आरआरबी, ये सारे इसमें कवर्ड है, है ना। तो जो कंप्लेन है वो आप बैंकिंग ओम्बुड्समैन के पास ले जा सकते हो, है ना। वो अगर रिजेक्ट कर देता है ना, या तो या फिर आपको सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं मिलता है एक महीने के अंदर अंदर, ठीक है, तो क्या करोगे आप, one can file a complaint, sorry आप कंप्लेन फाइल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप आपको ये रिड्रेसल नहीं मिला अपनी प्रॉब्लम का, तो आप कंप्लेन फाइल कर सकते हो बैंकिंग ओम्बुड्समैन में जाके, ठीक है। आप मान लो आपने कोई बोला कि यार मेरे को ये चेक निकलवाना है ना, फिर आपकी या फिर कोई भी एक्स वाई जेड बैंक से कोई दिक्कत थी, है ना, बैंक ने वो सॉल्व नहीं किया, एक महीना हो चुका है ना, आपको कुछ रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो आप कहाँ चले जाओगे, आप बैंकिंग ओम्बुड्समैन के पास चले जाओगे। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं payment systems and financial markets की हम बात करते हैं। तो क्या है ये payment systems and financial markets? तो अभी रिसेंटली न्यूज़ में ये था कि इसमें नई new umbrella entity N U E, N U E करके आर बी आई सेटअप कर रहा है। क्या है ये N U E? N U E को समझने से पहले आप ये समझो कि अभी अभी जो पेमेंट्स एंड सेटलमेंट्स हैं इंडिया में, उसका वो कैसे काम करता है, ठीक है। तो जैसे मान लो आप, जैसे मान लो आप यूपीआई से बहुत बार पेमेंट करते होगे, है ना, यूपीआई से बहुत बार पेमेंट करते होगे, एक्स वाई जेड आपका कुछ होता होगा at the rate Y B L करके इस टाइप से करते होगे पेमेंट। तो यूपीआई से जब आप पेमेंट करते हो तो इसको कंट्रोल कौन करता है? इसको कंट्रोल, इस नेटवर्क को कंट्रोल करता है N P C I, National Payment Corporation of India, right. ये बेसिकली रिटेल पेमेंट है, राइट। बट सिर्फ यूपीआई के थ्रू पेमेंट थोड़ी होता है, बहुत सारे पेमेंट होते हैं, गेटवे होते हैं, है ना। वीज़ा कार्ड के थ्रू आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करते हो, है ना, क्रेडिट कार्ड के थ्रू करते हो, डेबिट कार्ड के थ्रू करते हो, एटीएम के थ्रू डायरेक्ट ट्रांजैक्शंस भी होते हैं, है ना। फिर आपका ये यूपीआई वाले ट्रांजैक्शन होते हैं, फिर वॉलेट वाले ट्रांजैक्शन होते हैं, राइट। तो ऐसे बहुत सारे पेमेंट you know system चलते हैं इंडिया में, राइट। कुछ को सिक्सटी परसेंट इनमें से पेमेंट सिस्टम जो है वो एन पी सी आई ही कंट्रोल करता है, ठीक है। इसमें से जो सिक्सटी परसेंट है वो एन पी सी आई ही कंट्रोल करता है, मतलब मेजॉरिटी जो है वो एन पी सी आई के पास ही है। बाकी बाकी सब और किसी की और के पास भी हैं, बाकी सब भी है ना, क्रेडिट कार्ड हो गया, वीज़ा, मास्टर कार्ड है ना, ये सब भी ऑपरेट करते हैं। तो क्या बोलते हैं, तो मतलब मोस्टली रिटेल पेमेंट जो है वो किसके पास है, एनपीसीआई के बारे में ये याद रखना है आपको, ठीक है। तो एनपीसीआई के बारे, एनपीसीआई के पास जब इतना सारा पेमेंट गेटवे है, मतलब पेमेंट, रिटेल पेमेंट जो पूरा एनपीसीआई का मोनोपोली चल रहा है उसको हटाने के लिए, और क्या हो सकता है, मान लो एनपीसीआई का सर्वर हैक हो गया या कुछ हो गया, है ना, तो ये जो सिक्सटी परसेंट पेमेंट्स है वो पूरा क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, सिस्टम ख़राब हो जाएगा, क्रैश होने के चांसेस हैं, राइट। तो इसीलिए इन सब प्रॉब्लम्स को एड्रेस करने के लिए अब ये लोग क्या बोल रहे हैं, ये लोग बोल रहे हैं कि हम न्यू अम्ब्रेला एंटिटी लाएंगे। न्यू अम्ब्रेला एंटिटी का मतलब ये है कि जितने भी पेमेंट हो रहे हैं, जितने भी पेमेंट हो रहे हैं सब एक ही एंटिटी के अंदर होंगे, वो उसका नाम क्या होगा, न्यू अम्ब्रेला एंटिटी। जैसे अभी क्या है, अभी जो ये यूपीआई वाला है ये एनपीसीआई कंट्रोल करता है, राइट। वैसे ही कुछ और क्रेडिट कार्ड्स के होंगे, जैसे जो फाइनेंशियल मार्केट्स के ट्रांजेक्शन्स होते हैं कॉर्पोरेट्स वगैरह के, वो clearing corporation of India control करता है ना। तो ऐसे बहुत सारे हैं, सिर्फ एक दो नहीं है, बहुत सारे हैं ऐसे, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, ये सबको मर्ज करके एक अम्ब्रेला एंटिटी के अंदर ले आएंगे, है ना। उसका नाम क्या होगा, उसका नाम होगा न्यू अम्ब्रेला एंटिटी, ठीक है। तो अभी न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि आरबीआई ने डेडलाइन को एक्सटेंड कर दिया है, जिसको भी है भाई अप्लाई करना है न्यू अम्ब्रेला एंटिटी के लिए वो मा-, इकतीस मार्च तक अप्लाई कर सकता है। एलिजिबिलिटी क्या है, एलिजिबिलिटी ये है कि भाई आप जो हैं वो रेजिडेंट होने चाहिए इंडिया के, या फिर सिटीजन होने चाहिए, या एटलीस्ट तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट सिस्टम में, ठीक है। तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट सिस्टम में, या फिर it shall be owned and operated by resident Indian citizens with at least three years of payment, मतलब three years of experience in payment system. तो दो चीज़ें चाहिए आपको, रेजिडेंट होना पड़ेगा और तीन रेजिडेंट इंडियन सिटीजन होना पड़ेगा, और क्या बोलते हैं तीन साल का वो होना चाहिए, मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद पेड अप कैपिटल कितना होना चाहिए, पाँच सौ करोड़ मिनिमम होना चाहिए paid up capital. Net worth होना चाहिए तीन सौ करोड़ का, है ना। ये सब याद करने की ज़रूरत है नहीं, वैसे एक बार देख लो। उसके बाद कोई भी सिंगल प्रमोटर, जैसे मान लो पाँच सौ करोड़ तो है मेरे पास, है ना, बट मैंने पूल इन मनी कर दिया, पाँच सौ करोड़ आपने भी, पाँच सौ करोड़ में से कुछ पार्ट आपने दे दिया, फिर कुछ पार्ट सी बी ने दे दिया, कुछ पार्ट सी ने दे दिया, ऐसे करते करते बहुत सारे लोगों ने दे दिया। तो किसी भी एक एंटिटी के पास चालीस परसेंट से ज़्यादा इसका नहीं होना चाहिए। चालीस परसेंट जैसे मान लो बीस करोड़ हो गया, ठीक है, तो कोई भी एक इंडिविजुअल बीस करोड़ से ज़्यादा इसमें नहीं दे पाएगा अभी एट प्रेजेंट। समझ में आ रहा है? ये ऐसे फैक्ट्स नहीं है, मैं बता रहा हूँ बस कि फोर्टी परसेंट कोई भी सिंगल जो प्रमोटर है वो फोर्टी परसेंट ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। समझ में आ गया? उसके बाद क्या है, foreign investments are allowed as long as they comply with existing guidelines. समझ में आ गया? फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी अलाउड है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव ये है कि हम सारे पेमेंट्स को इंटीग्रेट कर देंगे, है ना, और एनपीसीआई के ऊपर जो ये बर्डन वर्डन है साठ परसेंट वाला, उसकी मोनोपोली रिड्यूस करेंगे, है ना, रिस्क को रिड्यूस करेंगे, है ना। तो ये सब इसका मेजर मोटिव है, क्योंकि एनपीसीआई ना बहुत बड़ा हो गया। अब एनपीसीआई ऐसा है सिक्सटी परसेंट कंट्रोल कर रहा है, कभी क्रैश हुआ इसका सर्वर तो गया सब, है ना, सबके पेमेंट चले गए। तो उस रिस्क को हटाने के लिए ये न्यू अम्ब्रेला एंटिटी आ रही है। समझ में आ गया? इससे और भी क्या होगा, इससे देखो, इससे इनका रीच भी बढ़ेगा। अब एनपीसीआई अकेला बहुत नहीं कर सकता है ना, एनपीसीआई काफ़ी चीज़ें ट्राई कर रहा है, बट बाकी एंटिटीज़ भी आएंगी तो वो अपना you know network बढ़ाएंगी, तो इससे क्या होगा, डिजिटल इंक्लूजन भी होगा, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग डिजिटल नेटवर्क में जुड़ेंगे, डिजिटल पेमेंट्स बढ़ेंगी, राइट। तो इससे ये सब होगा।
अब एक्टिविटीज़ देख लेते हैं। एक्टिविटीज़ क्या क्या होंगी। It will set up, manage and operate payment system. Manage करेगा पेमेंट सिस्टम को, डेवलपमेंट ऑब्जेक्टिव्स को देखेगा, राइट, नए पेमेंट्स मेथड को डेवलप करने की कोशिश करेगा, है ना, क्लियरिंग एंड सेटलमेंट सिस्टम करेगा। ये सब बहुत ही सब्जेक्टिव स्टेटमेंट है, आ भी जाए अगर prelims में तो मतलब ऐसे अगर कुछ ऐसे बहुत ही ज़्यादा आर्बिट्रेरी स्टेटमेंट ना हो तो उसको सही मार देना, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा जेनरिक स्टेटमेंट्स होती हैं। जितनी भी जेनरिक और बहुत ही सब्जेक्टिव स्टेटमेंट होती है ना, वो जनरली सही होती है। ये सब हमने अपने you know उसमें बताया हुआ है, how to score 120 plus in UPSC prelims वाली जो सीरीज़ है, अगर वो नहीं देखी है तो एक बार जाके जो है उसको देख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब एन पी सी आई न्यूज़ में था तो एन पी सी आई के बारे में बात कर लेते हैं। What is N P C I? National Payment Corporation of India, है ना, किसके अंडर इस्टेब्लिश हुआ था? पेमेंट्स एंड सेटलमेंट्स एक्ट जो है 2007 वाला, उसके अंदर ये इस्टेब्लिश हुआ था। कौन, किसका, किसने इसको बनाया था? आरबीआई और इंडियन बैंक्स एसोसिएशन ने मिलके इसको इस्टेब्लिश किया था। अब इसमें 10 कोर प्रमोटर बैंक्स हैं। क्या नाम, कौन कौन से प्रमोटर बैंक हैं? तो जितने भी बड़े बड़े बैंक हैं ना, S B I, P N B, Canara bank, bank of Baroda, Union Bank, Bank of India, I C I C I bank, H D F C bank, Citi bank, H S B C, जितने भी बड़े बैंक हैं वो सारे कोर प्रमोटर्स बैंक मिल के आए, है ना, और उन्होंने एन पी सी आई बनाया अलॉन्ग विद आर बी आई। समझ में आ गया? उसके बाद क्या है, ये non, non for profit company है ना, कोई इसका रेवेन्यू स्ट्रीम नहीं है, ये नॉन फॉर प्रॉफिट कंपनी, क्योंकि बैंक्स ने अपने बेनिफिट के लिए ही, सॉरी नॉन फॉर प्रॉफिट है, बैंक्स ने अपने बेनिफिट के लिए ही इसको बनाया हुआ है, है ना। कंपनीज एक्ट के अंदर इस्टेब्लिश हुई है 1956 में। उसके बाद, उसके बाद क्या, क्या पढ़ते हैं उसके बाद, अच्छा हाँ, एन पी सी आई की एक और सब्सिडरी है जिसको बोलते हैं N P C I Bharat bill, Bharat bill payment. अब भारत बिल पेमेंट क्या है? भारत बिल पेमेंट बेसिकली आपने देखा होगा ना, आपको इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट करना रहता है तो आप भारत बिल के थ्रू भी कर सकते हो। ये ऑटोमेटिक पेमेंट होता रहता है, जितना भी आपका बिजली का बिल आएगा ऑटोमेटिकली आप अकाउंट कनेक्ट करो, वो जो है वो पेमेंट करता रहेगा आपका, है ना। तो वो वाला सिस्टम जो है वो एन पी सी आई का ही है, उसकी अब वो एक सब्सिडरी को चला गया है, क्या नाम है उसका, N P C I Bharat bill payment, हाँ भारत बिल लिमिटेड, ठीक है। और ये एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, भारत बिल जो ये है, भारत बिल पेमेंट जो सिस्टम है ये इंटरऑपरेबल है, है ना। इंटरऑपरेबल मतलब अक्रॉस द ऐप्स चलता है। जैसे मान लो मैं आपसे बोलूँ कि आपको पेटीएम से, पेटीएम से फ़ोनपे में पैसा भेजना है, या फिर मोबीक्विक वगैरह जो चलता है, मोबीक्विक से पेटीएम में भेजना है, है ना, तो ऐसे आप नहीं कर पाओगे क्योंकि पेटीएम, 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 पेटीएम ही ट्रांसफ़र होता है। इंटरऑपरेबल मतलब दूसरे ऐप या प्लेटफॉर्म में ट्रांसफ़र नहीं होता है, है ना। जबकि भारत बिल पेमेंट सिस्टम जो है इससे हो जाता है, है ना, यूपीआई पे काम करता है ये। उसके बाद क्या है, एन पी सी आई और कौन कौन से प्लेटफॉर्म चलाता है, रुपे कार्ड चलाता है, एन रुपे कार्ड एन पी सी आई का है, भारत बिल पेमेंट हमने देख लिया, यूपीआई इसका है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम इसका है, एन ई टी एस जो है फास्ट टैग वगैरह जो चल रहा है आजकल, है ना, वो भी इसी का है। नेशनल ऑटोमेटिक क्लियरिंग हाउस जो ए टी एम से, जो ए टी एम से जब आप ट्रांजेक्शन करते हो तो जो, अ, पीछे बैक एंड पे वर्किंग होती है ना, एक बैंक से दूसरे बैंक को, अ, वो जाता है, अ, रिस्पॉन्स जाता है, वो एन ए सी एच के थ्रू जाता है, ठीक है, नेशनल ऑटोमेटिक क्लियरिंग हाउस, तो उसको कौन ऑपरेट करता है, उसको भी एन पी सी आई करता है। उसके बाद आई एम पी एस है, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, राइट। उसके बाद स्टार नाइन हैश हैश है। स्टार नाइन हैश हैश क्या है, इसमें मान लो अगर आपको शायद अगर बैलेंस चेक करना हो, है ना, आप, आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है या फिर आपको कोई ट्रांजेक्शन करना है, तो वो आप star nine nine hash S M S करके भी कर सकते हो, है ना। नेशनल नेशनल फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्विच को ये ऑपरेट करता है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम को ये ऑपरेट करता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ों को ये एन पी सी आई ऑपरेट करता है हमारा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम की बात करते हैं। What is digital payment ecosystem? Digital payment क्या होता है आपको पता ही है, फ़ोनपे के थ्रू जैसे आप पेमेंट करते हो, है ना, फ़ोनपे के थ्रू अगर आप पेमेंट करते हो तो उसको हम डिजिटल पेमेंट बोलते हैं। जब आप कैश इन्वॉल्व नहीं होता, जब हार्ड करेंसी इन्वॉल्व नहीं होती है, तो उसको हम बोलते हैं क्या, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं डिजिटल पेमेंट, राइट। तो डिजिटल पेमेंट का अगर हम ट्रेंड देखें पिछले कुछ पाँच छः सालों में, तो पूरा का पूरा आप देखोगे यहाँ ग्रो कर रहा है ना। एक तो यार ये वाइट में ना वाइट आता नहीं है, एक मिनट जस्ट अ मिनट, है ना। तो ये जो है क्या बोलते हैं, ये आप ट्रेंड देखोगे तो ट्रेंड जो है वो कैसा है, ट्रेंड इज़ ग्रोइंग. डिजिटल, ज़्यादा से ज़्यादा लोग डिजिटल पेमेंट नेटवर्क में कनेक्ट हो रहे हैं, है ना। देखोगे आप ग्रो कर रहा है। तो अगर कोई आपसे पूछ ले कि क्या digital payment network steady grow कर रहा है पिछले पाँच छः साल में, तो आंसर क्या होगा, आंसर वुड बी येस, ठीक है। तो आंसर वुड बी येस। तो क्रेडिट कार्ड पेमेंट देख लो, चाहे आप डेबिट कार्ड पेमेंट देख लो, सब डिजिटल पेमेंट में सब कुछ ग्रो कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद हम आ जाते हैं पेन चेंज करने में और आगे बढ़ते हैं। तो <clears throat> कौन कौन से आप डिजिटल पेमेंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो हम ये देख लेते हैं कि कौन कौन से इनिशिएटिव्स डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट करने के लिए लिए गए हैं, है ना। तो सबसे पहला तो सिस्टम वही था जो एनपीसीआई को बनाया गया था, हमने एनपीसीआई को बनाया था, है ना। एनपीसीआई को किस एक्ट के अंदर बनाया था, payments and settlements act two thousand seventy, two thousand seven के अंदर, है ना। तो उससे क्या क्या हुआ, ये एनपीसीआई क्रिएट हुई और ये रेगुलेटरी बॉडी बन गई। रेगुलेशन सुपरविजन जो है डिजिटल पेमेंट का वो इस एक्ट के अंदर डिफाइंड है, है ना। उसके बाद रैशनलाइजेशन किया हमने मर्चेंट डिस्काउंट रेट का। अब ये टर्म आ गया एक मर्चेंट डिस्काउंट रेट क्या होता है, M D R, what is M D R. तो जैसे आपने देखा होगा आप किसी किराना स्टोर पे या कोई थोड़ी बड़ी शॉप पे सुपर मार्केट में जाते हो ट्रांजेक्शन करने क्रेडिट कार्ड के थ्रू, है ना। जब आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करते हो तो आपको एक मशीन दिखती होगी ना, जिसमें आप अपना कार्ड डालते हो, फिर आपसे बोलता होगा अरे आप पिन डालो, यहाँ पे आप पिन डाल पिन डालते हो गए, है ना। तो वो मशीन को बोलते हैं हम P O S. What is P O S? P O S point of sale, जहाँ पे सेल हो रहा है, जिस पॉइंट पे सेल हो रहा है, जिस पॉइंट पे आपने पेमेंट किया, that is called, this machine is called point of sale, है ना। तो ये जब ट्रांजैक्शन होता है, जब आप अपना क्रेडिट कार्ड डालते हो और वो मशीन जो है वो उसको प्रोसेस करती है, फिर आप अपना you know ऐसा मशीन सा होता है ना, ऐसा मशीन सा होता है, है ना, फिर आप अपना यहाँ पे वो डालते हो जो भी है पिन डालते हो, है ना, और फिर एक रिसीप्ट आती है बाहर। तो ये जो ट्रांजैक्शन हुआ इसमें क्या होता है, ये जो आपका कार्ड गेटवे है ना, जैसे मान लो आपका वीज़ा का कार्ड है या फिर मास्टर कार्ड का है, वो इस पर कमीशन चार्ज करता है हर ट्रांजैक्शन पे, हर ट्रांजैक्शन पे लगभग लगभग दो परसेंट चार्ज करता है, ठीक है। तो ये जो दो परसेंट होता है ना, ये पे कौन करता है, ये आप थोड़ी पे करते हो, ये कौन पे करता है, जिस जिससे आपने ख़रीदा सामान, ये मर्चेंट।
मर्चेंट जो होता है वो पे करता है, ठीक है। सो ये जो दो परसेंट होता है इसको हम बोलते हैं merchant discount rate, this is called M D R, ठीक है। तो अब देखो, अब क्या हुआ कि हमको जब ये बढ़ाना था, हमको डिजिटल पेमेंट जब इंक्रीज़ करना था, तो कोई भी दुकानदार इसको एक्सेप्ट क्यों करेगा? उसको दो परसेंट का तो घाटा हो रहा है ना। आप कार्ड लेके जाओगे, बोलोगे मेरे को कार्ड से पेमेंट करना है, तो उसको दो परसेंट का घाटा होगा, तो he will not try to you know bring that P O S machine और वो बोलेगा हमको कैश दो। ऐसे पहले होता भी था, आपने देखा होगा कि ऐसे पहले होता भी था कि लोग कैश ही मांगते थे, बोलते थे हम कार्ड एक्सेप्ट नहीं करते। तो आरबीआई और गवर्नमेंट ने क्या किया, आरबीआई और गवर्नमेंट ने बोला कि यार देखो हम आपको ये डिस्काउंट दे दे रहे हैं दो परसेंट का, हम जो ये दो परसेंट आपका लग रहा है हम आप पहले तीन साल के लिए आपका ये माफ़ कर दे रहे हैं, ठीक है, हम आपका ये माफ़ कर दे रहे हैं, हम दे देंगे पैसे, बट आप एक्सेप्ट करो, पेमेंट एक्सेप्ट करो ऐसे, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि वो रैशनलाइजेशन किया हमने एम डी आर का ताकि डिजिटल पेमेंट को इंक्रीज़ किया जा सके, समझ आ गया। उसके बाद payment infrastructure and development fund को स्टैब्लिश किया आरबीआई ने, ताकि जो पीओएस मशीन्स है, जो मैंने आपको बताया, ये जो पीओएस मशीन्स है जिसमें आप कार्ड लगाते हो, ज़्यादा से ज़्यादा पीओएस मशीन को बेसिकली डिप्लॉय किया जा सके दुकानों में, समझ में आ रहा है। तो उसके लिए एक फंड क्रिएट हुआ था, क्या नाम है, payment infrastructure and development fund, है ना। उसके बाद कुछ कुछ डिजिटल डिजिटल पेमेंट की अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए कि भाई लोगों को पता ही नहीं है, लिटरेसी है, लोगों को पता ही नहीं कार्ड काम कैसे करता है। आज भी अगर you know मैं अपने पापा को बोलूँ कि पापा आप क्रेडिट कार्ड लेके जाओ और ट्रांजेक्शन करो, तो वो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनको पता ही नहीं, कभी किया ही नहीं, कैश में पूरा टाइम डील होता है ना, तो कभी उन्होंने किया ही नहीं है, तो ये लिटरेसी नहीं है। इसको बढ़ाने के लिए लोगों ने क्या किया, खैर मेरे घर में तो टीवी भी नहीं है तो वो ये डिजी शाला वगैरह जो चल रहा है वो भी नहीं देख सकते, बट मैं एनीवेज जो गवर्नमेंट है वो अपने तरफ से प्रयास कर रही है, है ना। तो जो बेसिकली ये डिजी शाला क्या है, डिजी शाला बेसिकली एक अवेयरनेस प्रोग्राम है। इसमें क्या क्या हुआ है, इसमें जो दूरदर्शन आता है ना, जो दूरदर्शन आता है उसमें उसमें बेसिकली इसके you know educational channels दिए गए हैं बाय डिफ़ॉल्ट। उसमें जो है उसमें बताया जाता है कि भाई ऐसे पेमेंट होता है, फ्रॉड से बचें, ऐसे आप पिन डालते हो, ये सब जो भी एजुकेशन है वो ये लोग दूरदर्शन पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा आता है वित्तीय साक्षरता अभियान। क्या है ये वित्तीय साक्षरता अभियान? वित्तीय वित्तीय साक्षरता अभियान में क्या है कि भाई जो यंग लोग हैं, है ना, जो आप और मेरे जैसे लोग हैं, हम लोग तो काफ़ी इसमें you know digitally equipped हैं, राइट। तो हमको थोड़ा और ट्रेनिंग दिया जाता है और हमसे बोलता है कि आप अवेयरनेस बढ़ाओ जाके, ठीक है। तो हम जाके उसमें अवेयरनेस बढ़ाते हैं, हम जाके अवेयरनेस बढ़ाते हैं। तो ये है डिजिटल साक्षरता अभियान। इसमें क्या है, इसमें बेसिकली जो स्टूडेंट्स हैं, जो यूथ है और स्टूडेंट्स हैं, जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लोग हैं, उनको इंकरेज किया जाता है कि आप जाइए और सारे प्लेयर्स और पेईज को, जो पेयर्स हैं और पेईज हैं, जो पे कर रहा है और जो ले रहा है, है ना, उनको मोटिवेट करिए डिजिटल पेमेंट करने को, है ना। तो <clears throat> to use a digital enabled cash economic system for transfer of funds, समझ में आ गया। उसके बाद <clears throat> India की अगर हम बात करें तो हमने पीछे ट्रेंड देखा ही, वो ग्रो कर रहा है, राइट। तो इंडिया में जो डिजिटल पेमेंट है it is dominated by debit cards, P P Is, pre prepaid जो you know wallets होते हैं, जैसे पेटीएम वगैरह है, है ना, प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उनसे डोमिनेटेड है, है ना, और आई एम पी एस है। आज आप भी देखोगे कि भाई पेमेंट करना होता है तो फ़ोन पे करो, फ़ोन पे करो आता है ना, पेटीएम करो, पेटीएम करो जैसे आता है, तो बहुत ज़्यादा इनका डोमिनेशन है अभी इसमें, है ना। It is close to fifty percent of the total digital transaction, समझ में आ गया। उसके बाद वैल्यू सेगमेंट की अगर हम बात करें तो अभी भी जो आर टी जी एस और एन ई एफ टी है अभी भी ओल्ड स्कूल चल रहा है ना। आर टी जी एस और एन ई एफ टी भी अभी लोग करते हैं, फिफ्टी थ्री परसेंट अभी भी है, पर ये आपको दिखेगा धीरे धीरे ये भी फिफ्टी थ्री परसेंट भी कम होगा। ये सारे बिजनेस मैन ही करते हैं, आर टी जी एस और एन ई एफ टी जो बड़े बड़े बिजनेस मैन होते हैं ना वही करते हैं। अभी आपको अगर दो रुपये पे करना है तो आप एन ई एफ टी थोड़ी करोगे, है ना, आप तो डिजिटल पेमेंट ही करोगे ना। तो अभी ये फिफ्टी थ्री परसेंट है। डिजिटल ट्रांजेक्शन की बात करें, digital transaction per capita increase by from two point three eight to twenty two point four two in financial year two thousand nineteen. जो हमने देखा है कि ट्रेंड जो है वो क्या हो रहा है, ट्रेंड इज इंक्रीजिंग, समझ आ गया। जो डिजिटल पेमेंट्स का ट्रेंड है दैट इज इंक्रीजिंग, समझ में आ गया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट की बात करते हैं। डिजिटल पेमेंट की बात करें तो डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट की बात करते हैं। तो सेंटर ने बोला है कि हम डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट को सेटअप करेंगे। क्या करेगी ये, डिजिटल नाम है तो डिजिटल पेमेंट से रिलेटेड होगा, राइट। इंटेलिजेंस है तो मतलब क्या, फ्रॉड डिटेक्ट करेगी, है ना। तो डिजिटल पेमेंट्स, अब देखो डिजिटल पेमेंट आप बढ़ा तो रहे हो तो उसमें फ्रॉड भी बहुत ज़्यादा होता है ना। मेरे साथ तो एक बार हो गया था, किसी ने मतलब पिन मांग लिया था, मैंने दे भी दिया था, ऐसे बोल रहे कि you know हम एस बी आई कार्ड से बोल रहे हैं, क्रेडिट कार्ड से आपके रिवॉर्ड पॉइंट्स ख़त्म हो रहे हैं तो हमको रिन्यू करने हैं, और मैंने पागलों टाइप पिन दे भी दिया था, है ना। तो <laughs> सात हज़ार का ट्रांजेक्शन हो गया था उससे, ऑल्दो मैंने तुरंत ही रिपोर्ट कर दिया था तो पैसे ट्रांजेक्शन कैंसिल हो गए, वापस आ गया, बट स्टिल <laughs> राइट। तो इस टाइप के फ्रॉड को प्रिवेंट करने के लिए, इस टाइप के फ्रॉड को प्रिवेंट करने के लिए डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट सेटअप हुई है, ताकि ऐसे जो फ्रॉड फ्रॉड वाले लोग हैं उनको पहले से ही डिटेक्ट कर लिया जाए, है ना। तो क्या करेगी, अनसॉलिसिटेड कमर्शियल कम्युनिकेशन को टैकल करेगी। जैसे देखा होगा कि आपने you know आपके एसएमएस आ जाता है फ़ोन में कि you have won ten thousand dollar lottery, इस टाइप से कुछ कुछ आता है ना मैसेज। तो ये सब क्या है, ये सब अनसॉलिसिटेड कमर्शियल कम्युनिकेशन है, है ना, फ्रॉड है, ये आपको फंसाने का तरीका है, राइट। एसएमएस हो गए, कॉल्स हो गए, है ना, आपने ये जीत लिया, आपने वो जीत लिया, रिडीम करिए, ये सब जो होता है ना नौटंकी, ये जो है, ये जो है, ये इसको प्रिवेंट करने के लिए डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट को लॉन्च किया गया है। तो क्या करेगा ये, ये बेसिकली जितनी भी हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, उनके साथ बेसिकली एनालाइज करेगा और उनके साथ काम करके बेसिकली इन सबको ख़त्म करेगा, ठीक है, फ्रॉडलेंट एक्टिविटी को कम करने की कोशिश करेगा। उसके बाद दूसरा आता है telecom analytics for fraud management and consumer protection, ये भी यही सेम ही काम करेगा। कब कब इस्टेब्लिश हुआ है, <clears throat> will be will also be set up at the twenty two licence service area level. कुछ भी नहीं है, बस ये फ्रॉड व्रॉड जो है उसको uh, जो है वो हटाने के लिए ये भी एक अलग सी ऑर्गेनाइजेशन है, समझ में आ गया।
अब एक और चीज़ न्यूज़ में थी जो देख लेते हैं, इस पर प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी ऐसी करेंटी करेंसी है जिसने अभी डिजिटल करेंसी को फ्लोट किया है। तो चाइना है वो, चाइना ने अपना you know central bank ने उसके अप्रूव करके E C N Y launch किया है। E C N Y is, नाम से ही पता चल जाएगा, E C N Y is China का डिजिटल करेंसी जो अभी मतलब कुछ पायलट सिटीज़ में ही चल रहा है, सॉरी कुछ पायलट सिटीज़ में ही चल रहा है, ठीक है। तो वो चाइना ने लॉन्च किया है, ठीक है। बस इतना ही याद रखना है, ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो।